तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 17 का, जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे iOS 17.3 जो रिलीज किया है Apple ने कल ही। तो अभी कर लेते हैं इसके बारे में बात की इसमें क्या कुछ हमें नया देखने को मिलता है एंड जो इसमें features भी हमें कुछ कुछ नए देखने को मिले हैं। एंड काफी टाइम के बाद ये अपडेट हमें देखने को मिला। आपने देखा होगा कि इससे पहले वाला अपडेट था हमारा iOS 17.2.1, तो अभी जो है उसमें काफी सारे बग्स थे, इसमें भी मुझे दो चार बग्स देखने को मिले। लेकिन अभी हम पहले कर लेते हैं इसके features के बारे में बात कि क्या कुछ इसमें features हमें देखने को मिले हैं। बट उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक channel को subscribe नहीं किया तो channel को subscribe करके वीडियो को लाइक कर देना। एंड अगर आपको कोई भी और प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहला जो हमें फीचर इसमें देखने को मिला है वो है म्यूजिक में। म्यूजिक एप्लीकेशन में आपको दो नए features इसमें देखने को मिले, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो म्यूजिक एप्लीकेशन में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दो हमें नए ऑप्शन देखने को मिले, जो कि कोलैब ऑन प्लेलिस्ट और इमोजी रिएक्शंस। तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप म्यूजिक एप्लीकेशन में जाते हो, जैसे मान लीजिए म्यूजिक में गए, यहाँ पे अगर आप कोई भी नई प्लेलिस्ट क्रिएट करते हो, जैसे मैं करता हूँ एक प्लेलिस्ट क्रिएट, यहाँ पे हम करते हैं न्यू, एंड then उसके बाद जैसे ही आप इस प्लेलिस्ट को ऑन करोगे, यहाँ पे आपके सामने एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कोलैब का। यहाँ से आप किसी को भी शेयर कर सकते हो, डायरेक्टली इन्वाइट कर सकते हो उसको कोलैब के लिए। तो जो भी म्यूजिक्स वगैरह आप यहाँ पे ऐड करोगे, आप दोनों जो आप जिसको भी इनवाइट करोगे कोलैब के लिए, वो भी उसमें म्यूजिक्स ऐड कर सकता है और उसको डायरेक्टली सुन सकता है यहीं से। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट फीचर पे, जो कि हमारा वॉलपेपर। तो वॉलपेपर में हमें नए वॉलपेपर देखने को मिले, जैसे हम होल्ड करके रखते हैं, देन उसके बाद प्लस, यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको यूनिटी के नए वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे अभी ये प्रॉपर तरीके से लोड नहीं हुए हैं, तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे यूनिटी वाले, जिनका कि आप कलर वगैरह यहाँ से चेंज कर सकते हो, black, multi colour, green, red, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से सेटअप कर सकते हो। उसके बाद तीसरा जो हमारा फीचर्स हमें देखने को मिलता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था एंड जो हाईलाइट किया था iOS 17.3 में Apple ने, वो है स्टोलन फोन। तो हम चलते हैं सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आप जैसे ही यहाँ पे आप आओगे option face ID and passcode पे, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, अपना पासकोड एंटर करना है। पासकोड एंटर करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Stolen Device Protection है, इसको आप ऑन कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इससे आपकी सिक्योरिटी जो है थोड़ी और इंप्रूव हो जाएगी अगर आपका फ़ोन चोरी वगैरह होता है तो। उसके बाद जैसे आप लोगों को पता है प्राइवेसी में हमें लॉकडाउन मोड एक देखने को मिलता था, तो लॉकडाउन मोड को अब अपडेट कर दिया Apple ने। इसमें जो है हमारा जो गेम सेंटर है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा अगर आप लॉकडाउन मोड को ऑन करते हो तो। एंड कुछ और features है जो कि इसमें वर्क नहीं करेंगे, वो लिस्ट अपडेट हुई है तो वो आप चेकआउट कर सकते हो Apple की वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आप जैसे ही Apple की वेबसाइट पे जाओगे, यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो नई नई चीज़ें। ये आप देख सकते हो iOS 17.3 के जो भी अपडेट्स release है वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। ये सिक्योरिटी अपडेट्स है। इसके साथ ही जो बग देखने को मिला है वो मुझे मिला है लॉक स्क्रीन पे। जैसे ही हम अनलॉक करते हैं अपने फ़ोन को, तो कभी कभार जैसे फ़ोन एक जगह स्टक हो जाता है, यहाँ पे पूरा एकदम वॉलपेपर दिखता है, कोई भी एप्लीकेशन आपको नज़र नहीं आती। ये मेरे को अभी फ़िलहाल ये बग देखने को मिला है, आपको मिला है या नहीं मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना ये वाली चीज़। तो ये कुछ फीचर्स और जो बग्स थे इस वाले अपडेट के जो कि 17.3 में देखने को मिलते हैं। आपने ये अपडेट डाउनलोड कर लिया या नहीं किया मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड अगर आपको कोई और प्रॉब्लम आती है तो ये वो भी मेरे को कमेंट करके बताना, ताकि हम उसके ऊपर भी बात कर सकें। बाकी ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, ताकि ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको और आगे देखने को मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।